कांग्रेस ही है जो चार दशक तक वन रैंक वन पेंशन के नाम पर हमारे पूर्व सैनिकों से विश्वासघात करती रही। कांग्रेस कहती थी कि वो वन रैंक वन पेंशन लागू करेगी, जबकि इसके लिए हजारों करोड़ रुपयों की जरूरत थी।
कर OROP लागू करने के निर्णय के बदले वोट बटोरना महज एक चुनावी जुमला था। हम OROP लागू करेंगे। पर 7 नवंबर 2015 को एक नया आदेश मोदी जी ले आए और उसमें उन्होंने वन रैंक वन पेंशन को वन रैंक फाइव पेंशन बना दिया, OROP को खत्म कर दिया और दूसरा यह कह दिया कि प्री मैच्योर रिटायरी जो हैं उनको OROP नहीं मिलेगा। ज्ञात रहे कि 46% सैनिक प्री मैच्योर रिटायर हो जाते हैं। मैं अब अगर कोश्यारी कमेटी को, जो बीजेपी के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्हें कोट करूं तो उन्होंने कहा कि केवल थल सेना में, आर्मी में 13 लाख में से 1000 लोग ही, ओनली 1000 आउट ऑफ 13 लाख, वो 60 साल की रिटायरमेंट एज तक पहुंचते हैं। अधिकतर जवान जूनियर कमीशन ऑफिसर यानी 80% 40 साल की आयु तक रिटायर हो जाते हैं और घर चले जाते हैं। 10% 46 साल तक हो जाते हैं, तो बाकियों के लिए रह गया। हमारी जो इंडियन एक्स सर्विस मूवमेंट है उन्होंने याचिका दायर की, इन्होंने विरोध किया और कहा कि यह आर्थिक और नीतिगत निर्णय है, यह नहीं दिया जा सकता। 30 लाख पूर्व सैनिकों और वायुसेना, नौसेना और थल सेना, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी, इन सब के सैनिकों और अधिकारियों की ओर से 7 सवाल मोदी जी और भाजपा सरकार से हैं। क्या 30 लाख पूर्व सैनिकों को वन रैंक वन पेंशन से जानबूझकर वंचित करना देश की सेनाओं से विश्वासघात नहीं? नंबर 2, क्या कारण है कि मोदी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में OROP का विरोध किया? नंबर 3, क्या कारण है कि मोदी सरकार OROP पर कांग्रेस यूपीए सरकार के 26 फरवरी 2014 और 24 अप्रैल 2014 के आदेश को लागू करने से सुप्रीम कोर्ट के समक्ष इनकार कर रही है? नंबर 4, क्या कारण है कि मोदी सरकार ने तत्कालीन वित्त मंत्री पी चिदम्बरम जी के कोश्यारी कमेटी के अनुरूप OROP लागू करने की 17 फरवरी 2014 के संसद के पटल पर किए गए वादे को यह कहकर सुप्रीम कोर्ट में ठुकरा दिया कि यह सरकार का निर्णय ही नहीं है? साथियों, ये आपकी सरकार कह रही है कि बजट स्पीच जो है वो सरकार का निर्णय नहीं होता। पांचवां, क्या कारण है कि मोदी सरकार ने तत्कालीन रक्षा मंत्री ए के एंटनी जी द्वारा 26 फरवरी 2014 को की लिए गए निर्णय को सुप्रीम कोर्ट के समक्ष यह कहकर ठुकरा दिया कि यह सरकार का निर्णय नहीं है? छठा सवाल, क्या कारण है कि यूपीए कांग्रेस सरकार द्वारा OROP सभी हमारे पूर्व सैनिकों को देने के निर्णय को बावजूद मोदी सरकार ने इसे बदल दिया और इसे लागू करने से इनकार कर रही है?